हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों है विशाला सब के सभावत करता हूं आप ये चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहे होंगी पसंद आ रहे हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए गवा बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपक कर सकते हैं आप उत्तर प्रिदिस में जौब रही सरकारी नहोंगरी क्वालिफिकेशन इसके लिए डिप्लोमा वाले अपलाई कर सकते हैं ओके तो इसके लिए अगर आपको डीटेल में जानना है तो वीडियो के नीचे डिस्क्शन में में लिंक आपको प्रोवाइड करा पच्चेस सितंबर को लाज़ेट रही है अपलाई ओनलाइन की 14 अक्टूबर लाज़ेट फो पे अप्लिकेशन फीस रहेगी ऑनलाइन मोड से 14 अक्टूबर चालान के थुरू अगर बात करें तो दस 14 अक्टूबर और लाज़ेट ऑफ फॉर समिशन अप्लिकेशन फीज गर बात के बढ़े तो चाहिए इसके लिए इनजीनियर ट्रेणीयो और ऑन्टूबर पोस्त है इसका लिए आपको डिगरी होनी चाहिए है ग्रिशन के डिगरी हो जाहिए अगर assistant engineer training के लिए अगर बात के लिए अगर बात के तो इलेक्ट्रिकल के रहे हैं और इसके लावे having selection A and B and the associate membership of the institution of engineering or must be a member of institution of engineer India or associate member of institute of civil engineer London and having knowledge of Hindi in Devanagari script. Okay, दोस्तो, तो ये रहेगा आपका अभी तक का eligibility criteria. Age limit में अगर बात करें तो इसके लिए एक जन्वे दोयर उन्हें इसके according वैरी की जाएगी minimum age 21 साल, maximum 40 years. As per government route relaxation मिल जागा age का. Selection process की बात के तो computer based test होगा और interview होगा. ये रहेगा पूरा procedure. तो दोस्तो अगर ये विकेंसी आपको जरा सी भी पसंद आई हो, तो वीडियो के नीचे description में link मिल जागी. वहाँ पर जाकर आप इसके बार में detail में जान पाएंगे और इसके लिए apply भी कर पाएंगे. तो friends, अगर ये वीडियो पसंद आई हो, आपके काम क्यों हो, तो like कीजेगा, चैनल को subscribe कीजेगा, bell icon को दबाना ना भूले. मिलेंगे next video में, तब तक के लिए. Bye दोस्तो.